नमस्कार, सुस्वागतम, welcome. मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने राहु और केतु की व्याख्या लेकर उपस्थित हुई हूँ। अब आप सोचेंगे कि अचानक से राहु और केतु की बात मैं क्यों कर रही हूँ, क्योंकि 30 अक्टूबर को राहु और केतु का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। वर्तमान में राहु और केतु अपनी सम राशि मीन में विराजमान हैं और 30 अक्टूबर को दोपहर दो बजकर तेरह मिनट पर वे अपनी सम राशि मीन से अपनी सम राशि मेष और कन्या में प्रवेश कर जाएंगे। अब यहाँ पर वे 18 महीने तक विराजमान रहने वाले हैं, यानी 18 मई 2025 को शाम चार बजकर पैंतीस मिनट पर वे पुनः राशि परिवर्तन करते हुए कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। तो राहु का ये जो राशि परिवर्तन होने जा रहा है, राहु और केतु ये जो चेंज होने जा रहा है, इसका प्रभाव हमारे जीवन पर बहुत ही गहरा पड़ने वाला है। अब थोड़ा सा यहाँ पर आपको राहु और केतु के बारे में जानना होगा कि इतना गहरा प्रभाव ये हमारे जीवन पर क्यों डालते हैं। ये छाया ग्रह है, ये सभी जानते हैं। इन्हें किसी भी राशि का स्वामित्व प्राप्त नहीं है, ये भी आप सभी जानते हैं। परंतु उसके बावजूद हमारे जीवन पर इनका इतना गहरा प्रभाव क्यों? राहु और केतु की उत्पत्ति के बारे में तो सभी को पता है कि स्वर्ण भानु नामक राक्षस, जिसने देवताओं के बीच में आकर अमृत पी लिया था और इससे कुपित होकर यानी क्रोधित होकर भगवान विष्णु ने अपने सुदर्शन चक्र से उसका गला काट दिया था और उसके बाद राहु और केतु ग्रह की उत्पत्ति हुई। पर क्या आपको पता है कि ये स्वर्ण भानु किस कुल से थे, उनके वंशज कौन थे? उनके वंशज थे कश्यप ऋषि और कश्यप ऋषि थे ब्रह्मा जी की संतान। तो आप सोचिए, इतने पावरफुल वंश से ही बिलोंग करते थे, इसीलिए छाया ग्रह होने के बावजूद भी इनका इफेक्ट हमारे ऊपर बहुत अधिक होता है। ये वक्री ग्रह हैं, इसीलिए सभी ग्रह सीधी चाल चलते हैं और ये दोनों उल्टी चाल चलते हैं। यानी आप समझ ही गए होंगे, अभी मेष में है तो फिर मीन में आएंगे, फिर मीन से वापस कुंभ में आएंगे, यानी उल्टा चलेंगे। जबकि बाकी सभी ग्रह सीधी चाल चलते हैं, ये वक्री चाल चलते हैं। शनि, राहु और केतु, इन तीनों ग्रहों को क्रूर ग्रहों की संज्ञा दी गई है, पर इनका एक अनोखा संबंध भी है। शनि छाया पुत्र है और राहु और केतु छाया ग्रह है, इसीलिए शनि ग्रह की की श्रेणी में आते हैं और राहु और केतु छाया ग्रह की यानी उपग्रहों की श्रेणी में आते हैं। और इन तीनों को पाप ग्रह भी कहा जाता है। हालांकि सही मायने में तो मनुष्य क्रूर और पापी होता है और ये ग्रह ऐसे ग्रह हैं जो मनुष्य को उनके कर्मों का हिसाब देते हैं।
उनको उसी प्रकार से रिजल्ट देते हैं। पर हम मनुष्यों ने इन ग्रहों को ही पापी और क्रूर बना दिया है। अब राहु और केतु ये बहुत बैलेंसिंग ग्रह है, लाइफ को बैलेंस करने का, जीवन के चक्र को बैलेंस करने का काम करते हैं। मनुष्य के कर्म के हिसाब से फटाफट से अचानक से रिजल्ट देते हैं। बहुत अग्रेसिव ग्रह राहु को हम मान सकते हैं। राहु और केतु दोनों ग्रह एक सिर और एक धड़ है, परंतु राहु का प्रभाव केतु से अधिक है, क्योंकि राहु की आंखें हैं और उसकी दृष्टियां भी होती है। राहु दिमाग से सोचते हैं, उनके पास दिमाग है, जबकि केतु के पास दिमाग ना दिमाग है ना आंखें हैं, वो दिल से सोचते हैं। इसीलिए केतु क्षमा भी कर देते हैं, पर राहु क्षमा नहीं करते। राहु व्यक्ति को उसके कर्मों का बराबर हिसाब करते हैं। तो ये राहु और केतु में अंतर है, इसलिए हमेशा राहु की चर्चा ज्यादा होती है केतु की अपेक्षा, और राहु का प्रभाव भी केतु से अधिक होता है। अब देखिए राहु पर आते हैं, आज हम राहु की ही व्याख्या करेंगे। राहु एक राशि में 18 माह तक विराजमान रहते हैं और इस प्रकार से 18-18 माह करते हुए 12 राशियों में बारह सॉरी 18 साल में एक चक्र 12 राशियों का पूरा करते हैं और 18 साल बाद पुनः उसी राशि में आते हैं। यानी लगभग 2005-6 में राहु मीन राशि में थे और 2023 में पुनः मीन राशि में आ गए हैं। अब ये जो राहु का राशि परिवर्तन होने जा रहा है, इसका आज मैं विश्लेषण करूंगी कन्या राशि वालों के लिए। अब तक मैं आपको सिंह राशि का राहु का राशि परिवर्तन की जानकारी दे चुकी हूं। अगर आप सिंह राशि के हैं या कर्क राशि के हैं, मिथुन के हैं, वृषभ के हैं या मेष राशि के हैं, तो आप अपनी राशि के अनुसार इस राशि परिवर्तन के वीडियो का लाभ मेरे चैनल पर जाकर ले सकते हैं। प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहां राहु के वन बाय वन आपकी राशि के अनुसार वीडियो डलते चले जाएंगे। आप अपनी राशि के अनुसार उन वीडियोस का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। पर मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो मैं आपको जानकारी दे रही हूँ ये सभी कन्या राशि वालों के लिए है, यानी कॉमन जानकारी है ये। आपकी पर्सनल जन्म पत्रिका का प्रभाव आपके जीवन पर अधिक रहता है। हालांकि गोचर की स्थिति के हिसाब से चीजें थोड़ी सी चेंज जरूर होती है, परंतु आपकी जन्म पत्रिका में जो ग्रहों की स्थिति है उसका प्रभाव अधिक रहेगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा।
अब यदि आप अपनी जन्म पत्रिका और गोचर की स्थिति में इस राहु के परिवर्तन के कारण आप रिजल्ट अपनी लाइफ के लिए पर्सनल जानना चाहते हैं तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या फिर व्हाट्सएप जरूर करें। अब आ जाते हैं कन्या राशि पर, और इस वीडियो की शुरुआत में मैं आपको बता दूं कि ये जो मैं आपको राशिफल दे रही हूं ये चंद्र गणनाओं पर आधारित है और आपकी राशि और लग्न आप दोनों के हिसाब से इसे देख सकते हैं। यानी कन्या लग्न के हिसाब से भी ये सही है और कन्या राशि के हिसाब से भी ये प्रभावशाली है। अब आपकी राशि के लिए, चूंकि देखिए आपकी राशि में केतु, राहु के साथ केतु भी राशि परिवर्तन करता है, केतु आपकी राशि में आकर बैठे हैं और राहु आपकी राशि से सप्तम जाकर बैठ रहे हैं। पर यहाँ पर एक जनरल बात आपको और बता देना चाहती हूँ, शनि, राहु और केतु जब भी गुरु की राशि में बैठेंगे तो वो बहुत ज़्यादा अपनी क्रूरता नहीं रखेंगे, थोड़ी क्रूरता उनकी कम हो जाएगी, क्योंकि गुरु देवताओं के देव गुरु बृहस्पति हैं। ये पॉजिटिव बात सभी राशियों के लिए है। और दूसरी पॉजिटिव बात कि गुरु राहु का चांडाल योग खत्म हो चुका है, तो गुरु अब फ्री हो गए हैं और गुरु फ्री होकर आपको सही रिजल्ट देंगे। राहु पर भी शनि की दृष्टि हट गई है, इसीलिए राहु भी बहुत ज्यादा अग्रेसिव होकर काम नहीं करेंगे। पर सप्तम भाव के हिसाब से कन्या राशि वालों को थोड़ा सा संभल कर रहने की आवश्यकता है। ये भाव होता है वैवाहिक जीवन का, ये भाव होता है लव रिलेशनशिप का, कंपैटिबिलिटी का और साथ में व्यापार का, पार्टनरशिप का। तो आप अगर किसी भी तरह का पार्टनरशिप, कोलैबोरेशन किसी से करने जा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा सतर्क हो जाएं। इस समय अगर हो सके तो आप ना करें, क्योंकि उसमें आपको नुकसान हो सकता है, चाहे वो बिजनेस हो, चाहे आपका जॉब हो, चाहे आपका किसी से किसी प्रकार का भी प्रोफेशनल कोलैबोरेशन हो, या फिर आपके वैवाहिक जीवन की एक दूसरे के साथ कंपैटिबिलिटी हो। इन सब परिस्थितियों में आपको थोड़ा सा सावधान होकर चलना पड़ेगा। राहु के रिजल्ट आपको अच्छे चाहिए तो आप बहुत ज़्यादा सावधानी के साथ आगे बढ़ें। अब जीवन साथी के साथ में आपको सोच समझकर आगे बढ़ना है। कुछ चीज़ें आपको भी स्वीकार करनी चाहिए, कभी-कभी आप भी कॉम्प्रोमाइज़ मोड में आइए और कभी-कभी आप भी विनम्र होकर अपने जीवन साथी के साथ आगे बढ़िए। अब आप सोचेंगे कि मैं तो हमेशा ही झुकता हूं, तो 18 महीने के लिए और झुक जाइए, क्योंकि अगर आपके लाइफ पार्टनर के साथ आपको अच्छा और हेल्दी जीवन, बिना झगड़े वाला जीवन जीना है तो डेफिनेटली आपको ये बदलाव करने ही पड़ेंगे। और ऑलरेडी अगर रिश्ता खराब है और तलाक तक नौबत पहुंच गई है, आप तलाक लेना ही चाहते हैं तो तलाक मिल भी जाएगा, क्योंकि राहु अब सेवन्थ हाउस में आ गए हैं। तो अगर आपका कोर्ट कचहरी में कोई मैरिटल मामला चल रहा है तो वो मैरिटल मामला सॉल्व हो जाएगा।
इस समय आपको एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर से भी बचना पड़ेगा। अब अगर आप चाहते हैं कि नहीं मेरे को मैरिज के बाद में एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करना है तो वो हो जाएंगे, पर उसके बाद में उसके परिणामों के लिए आप ही जिम्मेदार होंगे। लव रिलेशनशिप में भी अपने पार्टनर से एक अच्छी ट्यूनिंग बनाकर चलें, उनकी भावनाओं को समझने का प्रयास करें, अंडरस्टैंडिंग के साथ आगे बढ़ें। अग्रेशन, गुस्सा, हर बार एक शक करना, हर बात में और पॉजिटिव उनको लेकर हो जाना, ये आपके रिश्ते के लिए अच्छा नहीं है। और राहु यहाँ बैठकर ऐसा करेंगे क्योंकि राहु भ्रमित करते हैं, गलत फहमियां उत्पन्न करते हैं। तो सप्तम भाव के हिसाब से राहु के रिजल्ट इतने अच्छे नहीं रहेंगे, इसीलिए आपको संभल कर रहने की आवश्यकता रहेगी। सावधानियों के साथ आपको आगे बढ़ना होगा। अब ये तो हुई राहु सेवंथ हाउस में बैठे हैं उसके रिजल्ट। चूंकि मैंने आपको बताया कि राहु की दृष्टियां होती है, इसीलिए राहु की पंचम दृष्टि की चर्चा करते हैं। राहु की पंचम दृष्टि आपके लाभ भाव पर पड़ रही है। थोड़ा सा लाभ की स्थितियों को फ्लक्चुएट कर सकती है। ओवरऑल लाभ को संभालने के लिए आपको निवेश करते समय सावधानी रखनी होगी। इस समय समाज में मान सम्मान जरूर मिलेगा, परंतु ऐसी कोई बात ना कहें जिससे सम्मान की जगह मानहानि मिल जाए, यानी सोच समझकर आगे बढ़ें। मित्र की संख्या जरूर बढ़ेगी, पर इस समय कुछ गलत मित्र भी आपकी संख्या में जुड़ जाएंगे। तो ऐसे लोगों से कितनी दूरी बनाकर रखनी है ये आपको ही तय करना होगा। राहु की सप्तम दृष्टि आपकी खुद की राशि यानी कन्या राशि पर पड़ रही है, इसीलिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा संभल कर रहने की आवश्यकता है। एक अनायास डर हमेशा पर्सनैलिटी में आ जाएगा और एक भय के साथ हर कार्य को आप करने लगेंगे, पर इस भय को आप अपने मन से निकाल दीजिए। क्योंकि केतु भी आपकी राशि में है जो वैराग्य को उत्पन्न करते हैं, तो आपके अंदर अब जी के क्या करना है या फिर क्या है ये रिश्ते, ये सब मोह माया है, इन चीज़ों की तरफ आपका रुझान अधिक रहेगा। आपका थॉट प्रोसेस थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, पर्सनैलिटी में कुछ बड़े बदलाव आ सकते हैं, पर ये बदलाव सकारात्मक हो इस बात को ध्यान रखिए। गृहस्थ जीवन सबसे टफ है, सन्यासी बनना सबसे आसान है। गृहस्थ में रहकर अपने कर्मों को सही तरीके से पालन करना ये सबसे टफ है, और अगर आपने ये कर लिया तो आप भगवान के सबसे प्रिय बन जाएंगे।
वैरागी बनकर चले जाना तो आसान है, वैरागी बनकर आप चले जाएंगे, परंतु अंदर अगर राग, द्वेष, क्रोध रहेगा तो ये वैराग भी आपके किसी काम का नहीं रहेगा। अब राहु की नवम दृष्टि आपके पराक्रम भाव पर पड़ रही है, जो कि कहीं ना कहीं आपके एफर्ट्स को नेगेटिव वे में ले जा सकती है। कहीं ना कहीं आपके एफर्ट्स उल्टे पड़ सकते हैं, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। छोटे भाई बहनों के साथ में आपके संबंधों को सोच समझकर आगे बढ़ाइएगा, क्योंकि उनके साथ आपकी ट्यूनिंग बिगड़ सकती है, थोड़ी सी ट्यूनिंग खराब हो सकती है। इस समय अपनी इच्छाओं और आकांक्षाओं को थोड़ा कंट्रोल करके, नियंत्रण में करके आगे बढ़िएगा, क्योंकि राहु एकदम से हमें अग्रेसिव कर देता है कि हमें ये भी चाहिए, हमें ये भी चाहिए और हमें आज के आज चाहिए। पर वक्त से पहले किसी भी व्यक्ति को कुछ नहीं मिलता, इस बात का ध्यान रखिए। और संयम के साथ अगर आप आगे बढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। अब आते हैं उपायों पर कि कन्या राशि वालों को पर्टिकुलर राहु के क्या उपाय करने चाहिए। तो शनिवार की रात को पीपल के जड़ के पास घी का दीपक जलाने से राहु का दुष्प्रभाव कम होगा। अब इसके साथ आपको गणेश जी की पूजा आराधना करनी है। ऋणहर्ता गणेश स्तोत्रम का पाठ जरूर करें। कोई भी कार्य करने से पहले अपने इष्ट देव का ध्यान करते हुए उस कार्य को आगे बढ़ाएं। अमावस्या के दिन सप्त धान पकाकर नंदी को यानी बैल को खिलाएं। ये उपाय हैं कन्या राशि वालों के लिए और ये उपाय बहुत आवश्यक है। इन उपायों को आपको अपने जीवन में जरूर अपनाना चाहिए, तभी आप, आप राहु के दुष्प्रभाव से बच पाएंगे और अपने जीवन को सकारात्मक दिशा में आगे बढ़ा पाएंगे। इसीलिए इन उपायों को अपने जीवन में अपनाकर अपने जीवन को आगे और सकारात्मक रूप से आगे बढ़ाने का प्रयास करें। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।